Hello and welcome to 9th episode of knee pain relief series. I am doctor Varun Wasil और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे 3 mistakes of knee pain के बारे में। जी हाँ, जब तक हमें ये नहीं पता लगता कि हमारी मिस्टेक क्या है प्रॉब्लम की, तब तक हम उस प्रॉब्लम को सोल्यूशन नहीं कर सकते, क्योंकि ये गलती है जो हमारी प्रॉब्लम को बढ़ाती रहती है। तो आज मैं इस वीडियो में आपको यही 3 मिस्टेक्स बताऊंगा knee pain की और उसको कैसे ठीक किया जाता है जिससे हमारा knee pain relief होता है। और साथ ही साथ आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद है, क्योंकि आप सबकी वजह से ही हमारे 2 लाख सब्सक्राइबर पूरे हुए हैं हमारे sukoon physical therapy के चैनल के। ये आपका ही चैनल है और आपकी ही हेल्प से, आपके ही प्यार से हमारे 2 लाख सब्सक्राइबर पूरे कंप्लीट हुए हैं। तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह आगे आगे भी आप हमारे इसी तरह साथ जुड़े रहिए और हमें प्यार देते रहिए। तो अब मैं आपको बताऊंगा 3 मिस्टेक्स कौन कौन सी हैं और उसका सोल्यूशन क्या है। तो अगर मिस्टेक्स की बात करें तो knee pain 3 वजह से होता है। या तो लोगों को सीढ़ी चढ़ते हुए या चलते हुए, या उनको होता है sitting में, या कई लोगों को लेटे हुए पेन होता है जब वो सोते हैं और नी के ऊपर नी आता है उसकी वजह से उनको बहुत पेन होता है, अर्ली मॉर्निंग स्टिफनेस होती है। तो इन तीनों को कैसे बचाया जा सकता है, क्या क्या हमें प्रिकॉशन लेने चाहिए और क्या क्या मिस्टेक आपको नहीं करनी चाहिए, वही हम देखते हैं। तो फर्स्ट नंबर पे हमारी आती है कि बहुत लोगों ने मुझसे क्वेश्चन किया है कि हमारे राइट नी में पेन है तो हमें पता नहीं लगता कैसे सीढ़ी कैसे चढ़ा जाए, कैसे उतरा जाए। तो यही मैं आपको इसमें सोल्यूशन बताऊंगा कि कैसे। पर ये जो चीज़ है, अगर किसी के एक नी में पेन है तो काम आती है, अगर दोनों में नीज़ में पेन है तो वो भी मैं बताता हूँ कैसे काम करते हैं। अब मान लीजिए आपके राइट नी में पेन है, किसी को ऑस्टियोआर्थराइटिस है, patellofemoral syndrome है, कोई भी तरह का knee pain, उसका मान लीजिए राइट नी जो है वो अफेक्टेड है, नी अफेक्टेड है, तो इसमें वो सीढ़ी कैसे चढ़ना चाहिए उसको। अब जब भी उसने सीढ़ी चढ़ना है तो हमेशा उसको लेफ्ट लेग ऊपर करनी है। अब इसका एक फ्रेज़ याद रखना आप कि एक फ्रेज़ है बड़ा अच्छा कि अच्छे लोग हमेशा ऊपर जाते हैं यानी कि तरक्की करते हैं, और बुरे लोग हमेशा नीचे आते हैं। तो इस कंडीशन में हमारा अच्छा नी कौन सा है, लेफ्ट वाला, क्योंकि राइट तो अफेक्टेड है, तो अच्छा कौन सा हुआ, लेफ्ट वाला। तो अच्छे लोग ऊपर जाते का मतलब जब भी इसने ऊपर आना है नी ने, जब भी हमने सीढ़ी चढ़ना है तो ऊपर आने टाइम ये ऊपर वाला हमेशा, अच्छे लोग हमेशा ऊपर आएंगे। तो इस तरह से हमने स्टेपिंग करनी होती है, हमेशा अच्छा लोग ऊपर, सीढ़ी चढ़ते हुए हमारे हमेशा जो अनअफेक्टेड नी यानी कि जो अच्छा वाला नी है वो हमेशा ऊपर आएगा। अब सीढ़ी उतरते टाइम क्या करना है, जब भी सीढ़ी उतरनी है तो बुरे लोग नीचे का मतलब है कि जो राइट वाला नी है मेरा, वो जब मैं सीढ़ी उतरूंगा तो राइट नी हमेशा मेरा नीचे आएगा पहले, क्योंकि ये आपको ये समझना है कि हमारी जो फोल्डिंग होती है ना स्टेयर्स पे, यही सारा काम ख़राब करती है और प्रॉब्लम को बढ़ाती है। तो फोल्डिंग कब होती है? अगर मैं इसी तरह राइट नी के ऊपर चढ़ते हुए जो मेरा अफेक्टेड नी है, यानी कि अगर बुरे लोगों को ऊपर लेके आता तो हमेशा ये फोल्डिंग करता है। और इसी तरह अगर नीचे लेके आता, जब हमने नीचे जाना है तो अगर अच्छे लोगों को नीचे लेके आता तो मेरा फिर से ये राइट वाला नी ही फोल्ड होता है। तो असली में चीज़ क्या है, ये चीज़ फ्रेज़ की ये बात बताने की क्यों हमें अच्छे लोगों को ऊपर रखना पड़ता है या अच्छे नी को ऊपर रखना पड़ता है, ताकि जो सीढ़ी पे या स्टेयर्स पे जो फोल्डिंग मूवमेंट होती है ना, वो फोल्डिंग मूवमेंट जो है वो हमेशा मेरा अच्छे वाला नी ले, मतलब कि अनअफेक्टेड नी ले, अफेक्टेड नी पे इस तरह से फोल्डिंग वाला स्ट्रेस ना आए। वो जब भी सीढ़ी उतरे या चढ़े वो हमेशा सीधा रहना चाहिए। अब देखिए फिर से देखते हैं। अब जैसे मेरा राइट नी में मैंने कहा था प्रॉब्लम है, तो चढ़ते हुए अगर मैं लेफ्ट पे वेट डाल रहा हूँ, यानी कि अच्छे लोगों को ऊपर लेकर रहा हूँ, तो ये देखिए ये हमेशा सीधा रह रहा है, हमेशा जब भी आएगा तो ये सीधा आएगा। इसी तरह से जब हम स्टेयर्स उतर रहे हैं तो हमेशा बुरे लोग नीचे, यानी कि जो अफेक्टेड वाला है वो नीचे आएगा। तो इस तरह देखिए ये सीधा नीचे जा रहा है, सीधा, और फोल्डिंग हो रही है हमारे लेफ्ट नी पे, यानी कि अनअफेक्टेड नी पे। तो इसी तरह चलते हैं अब sitting वाले पे, यानी कि मिस्टेक नंबर 2 पे, कि लोग क्या मिस्टेक करते हैं और उसको कैसे ठीक किया जाता है। तो अब मिस्टेक नंबर 2 होती है हमारी sitting पोजीशन में। जब भी लोग बैठते हैं तो जब उनको बैठ के उठना होता है या बैठे बैठे भी उनके नी स्टिफ हो जाते हैं, तो जब एकदम से उठते हैं तो उनके नीज़ में एक शूटिंग पेन होता है। वो क्यों होता है? लोगों की आदत होती है नीज़ को इस तरह से अपनी चेयर के पीछे फोल्ड करके बैठने की, यानी कि 90 डिग्री से ज़्यादा जब वो नी को फोल्ड करके बैठते हैं तो जितने लिगामेंट्स, जितने हमारे टिश्यूज़ हैं वो एकदम से स्ट्रेच हुए होते हैं, उस टाइम पे लेंथन हुए होते हैं। तो जब भी उन्होंने बैठ के उठना होता है काफ़ी देर, अब लोगों की sitting भी, अब जब उनका ऑफिस वर्क होता है तो लोगों की sitting भी होती है, कम से कम 2-3 घंटे लगातार वो बैठे रहते हैं। इतना समझाने के बावजूद भी वो अपने ब्रेक नहीं देते, कभी उठ के बैठना इस तरह से काम नहीं करते, हमेशा sitting में रहते हैं। तो वो अपनी चेयर को, बहुत सारे स्टूडेंट्स भी ऐसे हैं जो इस तरह से अपनी चेयर के पीछे नीज़ को फंसा लेते हैं और इस तरह से बैठते हैं, यानी कि एक्सट्रीम पोजीशन होती है ये फ्लेक्शन में। तो जब भी वो बैठ के उस तरह से उठते हैं एकदम से, तो वो एकदम से जो स्ट्रेच पोजीशन से अपना जो लिगामेंट है, जो टिश्यूज़ हैं, वो एकदम से स्ट्रेंथन नहीं हो पाते, एकदम से टाइट नहीं हो पाते नी को स्टेबल करने के लिए। यही कारण होता है जिसके मसल इम्बैलेंस होता है, मसल वीक होता है, वो नी को स्टेबल नहीं कर पाता। तो यही डीजनरेटिव चेंजेस आने का भी सबसे बड़ा कारण होता है। तो हमेशा इसमें क्या हमें प्रिकॉशन लेनी चाहिए, ऐसे तो एकदम कभी बिल्कुल नहीं बैठना चाहिए हमें। जब भी बैठे हैं तो आपका जो पैर का पोजीशन है वो आपके नी से हमेशा आगे रहे, आपको हमेशा अपने टोज़ हैं वो हमेशा दिखते रहने चाहिए, कभी ऐसे पीछे की ओर लेके नहीं जाना। और एक तो लोग होते हैं इस तरह से बैठ के नी के ऊपर अपना एंकल के ऊपर अपना लेग के ऊपर अपना एंकल रख लेते हैं, इस तरह से बैठ जाते हैं, जिसका प्रेशर बहुत गलत होता है। इसका मेरा एक और वीडियो आया है जिसमें मैंने आपको बताया है कि लोग इस तरह से जब क्रॉस लेग्स करके बैठते हैं या लेग के ऊपर लेग रख के, बहुत लोगों को आदत है, उसके भी साइड इफेक्ट्स बताए हैं, उसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वो भी बिल्कुल इसी की प्रिकॉशंस है, उसको भी आपने नोट करना है कि ऐसे बिल्कुल नहीं बैठना, उसमें भी आपको मैं सारा बताया हुआ है, वो वीडियो भी ज़रूर देख लें। तो इसमें सबसे ज़रूरी होता है कि जब भी आप बैठें, और कुछ लोग अपने जब ट्रैवलिंग करते हैं कार में, तो जिनकी तो सीट्स नीचे होती हैं उनको तो बैठना ही बहुत मुश्किल से पड़ता है, क्योंकि उनका हिप लेवल नीचे आ जाता है और नी ज़्यादा फोल्ड हो जाता है, उसमें उनको बहुत परेशानी आती है। और जो लॉन्ग ट्रैवलिंग करते हैं उनके एक मैं बात बता दूँ, जब भी आपको पता लगता है कि अब मुझे उठना है तो पहले अपने नीज़ को थोड़ा सा स्ट्रेट करें, फिर फोल्ड करें, फिर स्ट्रेट करें, फिर फोल्ड करें। मीन्स थोड़ी सी मूवमेंट शुरू करें नीज़ की, ताकि वो थोड़ा वार्म अप हो जाए और जब आप उठें तो मसल प्रिपेयर हो उस स्ट्रेस को लेने के लिए। क्योंकि जब आपके मसल प्रिपेयर ही नहीं होंगे और ऊपर से आपकी वीकनेस इतनी है तो हमेशा जो वेट है वो जॉइंट पे ख़राब तरीके से आएगा और यही आपकी knee pain करेगा। तो ये बहुत बातों का ध्यान रखने वाला है, क्योंकि ये छोटी छोटी बातें जब हम अपनी मिस्टेक्स को करेक्ट करते हैं तो ये बहुत बड़े अच्छे अच्छे रिजल्ट्स लेके आते हैं और इन छोटी बातों के ही रिजल्ट सबसे अच्छे और सबसे इम्पॉर्टेंट हैं। तो इनका बातों का ध्यान ज़रूर रखें और बैठने में जो आपको प्रिकॉशन बताई हुई है उसको ज़रूर देखें। तो अब चलते हैं अपनी मिस्टेक नंबर थर्ड की तरफ, जो लोग सोते टाइम करते हैं और हमें उसको कैसे हम बचा सकते हैं। क्योंकि सोने में बहुत सारे लोगों ने मेरे को एक क्वेश्चन किया कि हमें knee pain में सोना कैसे चाहिए, तो आइए चलते हैं उसको देखते हैं। तो अब देखिए सोते हुए लोगों की क्या गलती होती है, क्या मिस्टेक करते हैं वो knee pain में। सबसे पहले तो जिनको ऑस्टियोआर्थराइटिस होता है या knee pain होता है उनको मीडियल साइड पे पेन ज़रूर होता है। मीडियल साइड होती है अंदर वाली साइड, और जब मोस्टली लोग हमें हमेशा साइड लेके सोते हैं, चाहे लेफ्ट या राइट, तो वो क्या करते हैं इस तरह से सोते हैं और उनके नी के ऊपर जब नी आता है, एक तो ये एंगल गलत हो गया नी का क्योंकि वो नीचे की ओर बेंड किया हुआ है, और दूसरा जब उसके साथ टच करता है तो ये सुबह बहुत स्टिफ हो जाता है या रात को भी उनको पेन शुरू होने लगते हैं, इरिटेशन, बर्निंग ऐसी सेंसेशन शुरू हो जाती है स्पेशली ऑस्टियोआर्थराइटिस वालों को। तो इसमें हमने क्या करना होता है, जब भी हम साइड लेके सोते हैं तो बीच में पिल्लो ज़रूर रख के सोएं, अपने नीज़ को जुड़ने ना दें। एक तो इससे हमारा जो एंगल है, अब देखिए ये एंगल जो पहले टेढ़ा हो रहा था नीचे की ओर जा रहा था, अब वो सीधा रहता है, यानी कि फीमर बिल्कुल सीधी रहती है हमारी और दोनों नीज़ जुड़ते नहीं हैं। जब वो जुड़ेंगे नहीं तो उनकी जो ब्लड सप्लाई है, क्योंकि प्रेशर आने की वजह से वहाँ पे ब्लड सप्लाई भी हैम्पर होने लगती है, तो उसकी वजह से प्रेशर ज़्यादा रहता है। अब हमें क्या करना है, इसके बीच में जब हमने कुशन रख लिया तो वो टच नहीं करेगा और वहाँ पे प्रॉपर ब्लड सप्लाई होगी और रात को उनको नींद भी अच्छी आएगी, उनको पेन नहीं होगा। इसी तरह से एक कुशन आता है, स्पेशली एक कुशन होता है नी कुशन। अगर पिल्लो नहीं रखना तो नी कुशन हम नी को इस तरह से इसके ऊपर चढ़ा के वो ईजीली हमारे रात भर हम उसको, ताकि कई बार क्या होता है पिल्लो हमेशा निकल जाता है तो जो वो कुशन होता है वो बिल्कुल ही नहीं निकलता, तो वो है ही स्लीपिंग नी कुशन, तो आप उसको जाके ऑर्डर कर सकते हो। उसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। इस तरह का वो कुशन होता है, तो उसका लिंक आप डिस्क्रिप्शन में देख के वहाँ से बाय कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें सोते हुए इन चीज़ों का ध्यान रखना होता है। और कई लोग क्या करते हैं, अपने नीज़ के नीचे इस तरह से पिलो रख लेते हैं सोते हुए। अब ये वैसे तो थोड़ा रिलैक्सिंग होता है, पर ये हमें नहीं रखना चाहिए, क्योंकि कई लोगों क्या होता है इसी की वजह से उनको फ्लेक्शन डिफॉर्मिटी हो जाती है। फ्लेक्शन डिफॉर्मिटी क्या होती है, हमारा नी फोल्डिंग पोजीशन में रह जाता है, क्योंकि जब हमने अपने नी को चलना है या खड़े रहना है तो हमारा जो क्वाड्रिसेप्स है वो एक्सटेंशन लैग नहीं होना चाहिए। पर ऐसे करने से हमारा एक्सटेंशन लैग शुरू हो जाता है, नी फोल्डिंग पोजीशन में रह जाता है, quadriceps proper VMO muscle weak होना शुरू हो जाता है। तो इस तरह से हमें नहीं करना चाहिए। हाँ, कुछ देर के लिए अगर आपको कोई इंजरी हुई है या आपको खुद रेस्ट देना है तब हम कर सकते हैं, पर इसको रेगुलर यूज़ में बिल्कुल मत लें, क्योंकि हम फोल्डिंग नहीं, हमें क्वाड्रिसेप्स की स्ट्रेंथ चाहिए ना कि उसकी वीकनेस। तो इस तरह से आप फिक्स फ्लेक्शन डिफॉर्मिटी क्रिएट मत करें। तो ये थी 3 mistakes of knee pain और उनके सोल्यूशन। आप भी ये सोल्यूशन को फॉलो करके अपने knee pain को कम कर सकते हैं। इसी तरह से मैंने शोल्डर पेन पे 3 mistakes of shoulder pain और 2 mistakes of back pain ये वीडियो भी बनाए हुए हैं। मैं मिस्टेक्स पे वीडियो इसलिए ज़रूर बनाता हूँ क्योंकि लोग हमेशा पूछते हैं कि हमें क्या नहीं करना चाहिए और अगर वो गलत करते हैं तो उसको सोल्यूशन क्या है। तो इसलिए मिस्टेक्स पे मैं हमेशा एक वीडियो ज़रूर बनाता हूँ। तो हमारा low back pain relief series में भी आया हुआ है कि लो बैक पेन की मिस्टेक्स, और हमारा शोल्डर पेन में भी आया है कि शोल्डर पेन की मिस्टेक्स और उसको सोल्यूशन। तो ये knee pain के लिए बचा हुआ था, तो knee pain की भी मैंने मिस्टेक्स बता दी और उसका सोल्यूशन बता दिया है। इसी तरह से आप knee pain relief सीरीज़ को बहुत प्यार दे रहे हैं और बहुत हमारे पास कंसल्टेशन आती है knee pain के लिए, तो उसके लिए हमने इस सारी जो लिंक्स हैं उसके knee pain एक्सरसाइज के वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और आप जो बॉल नी प्रेस बॉल को इतना प्यार दे रहे हैं, इतने आपके ऑर्डर आ रहे हैं हमारे पास, तो उसके लिए भी आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि इतनी ज़्यादा नी प्रेस बॉल के ऑर्डर हम इतनी जल्दी पूरे नहीं कर सकते। तो आप थोड़ा सा पेशेंस रखिए, जब आप हमें ऑर्डर देते हैं तो थोड़ा सा हम विद इन 1 वीक उसको आप तक डिलीवर कर सकते हैं। तो नी प्रेस बॉल का भी वीडियो मैंने आपको बनाया हुआ है कि एक्सरसाइज कैसे करते हैं आइसोमेट्रिक, उसको भी आप जाके देख सकते हैं। ये सारे वीडियोस डिस्क्रिप्शन में इसलिए मैं डाल देता हूँ क्योंकि ये एक से एक इंटर रिलेटेड होते हैं और आप जो क्वेश्चन करते हो उसका आंसर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये वीडियोस जाके ज़रूर देख लीजिए। अब चलते हैं अपनी फर्स्ट मिस्टेक की तरफ। जब मैंने आपको कहा था कि मैंने सिंगल नी का तो बता दिया, अब डबल नी के लिए क्या करना पड़ता है, जब क्योंकि अनफॉर्चुनेटली कई लोगों को दोनों नीज़ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो वो सीढ़ी कैसे चढ़ें, क्योंकि उनको कई बार चढ़ना पड़ता है, तो वो हमेशा स्टिक यूज़ करें। एक साइड पे रेलिंग होना चाहिए, दूसरे हाथ में स्टिक होना चाहिए। इसका वीडियो मैंने बनाया हुआ है कि स्टिक के साथ हमें स्टेयर्स कैसे क्लाइंब करनी है और कैसे डिसेंड करनी है।
क्योंकि ये बहुत ज़रूरी चीज़ है लोगों के लिए। लोगों को जब stair climbing में कॉन्फिडेंस आ जाता है इस तरह से, क्योंकि यूनिलेटरल यानी कि एक नी में प्रॉब्लम हो तो वो तो ईजिली मैंने आपको बता दिया मेथड, अच्छे लोग ऊपर बुरे लोग नीचे। तो पर जब दोनों में प्रॉब्लम होता है तो हमें स्टिक ज़रूर पकड़ना चाहिए, चाहे थोड़ी देर के लिए पकड़ें, सिर्फ स्टेयर्स के टाइम पकड़ें, तो हमें ज़रूर पकड़ना चाहिए। इसी तरह से आपकी कोई भी क्वेरी है या आप मुझसे कुछ डिस्कस करना चाहते हैं अपनी MRI के रिलेटेड, अपनी प्रॉब्लम के रिलेटेड, तो नीचे लिखे नंबर पे आप जाके अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। ये पेड सर्विस है, मैं एक बार फिर बता दूं, इसकी छोटी सी फ़ीस होती है, उसको पे करके आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, विद इन 2 डेज़ आपको अपॉइंटमेंट का टाइम दिया जाता है। उसमें आपकी 1-to-1 मेरे साथ कंसल्टेशन होती है, बात होती है। मैं आपकी MRI report के बेस पे, एक्सरे के बेस पे या आपके सिम्टम्स के बेस के पे आपको एक्सरसाइज प्रिस्क्राइब करते हैं हम, तो उसको एक्सरसाइज करके आप उसको ठीक किया जा सकते हैं। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप नीचे लिखे नंबर पर जाके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। और नी प्रेस बॉल के लिए और बाकी चीज़ों के लिए आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा। तो आप इसी तरह से हमें इतना प्यार दे रहे हैं, इसके इतने ऑर्डर आ रहे हैं हमें, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आपके प्यार की वजह से जो 2 लाख सब्सक्राइबर हमने कंप्लीट किए हैं, इसको आप आगे और लेके जाइए, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो इसी तरह से हमारे चैनल का एक भी वीडियो मिस ना करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, क्योंकि शेयर करने से, आप जब शेयर करते हैं ना तो लोगों को चीज़ों का पता लगता है, अवेयरनेस आती है। क्योंकि ये मिस्टेक्स लोग नॉर्मली करते हैं। आप भी जो वीडियो देख रहे होंगे आपको लगेगा ये मिस्टेक्स तो बहुत कॉमनली हम करते हैं, पर आगे से हम नहीं करेंगे क्योंकि ये आपको ये वीडियो देख के पता लगा। इसी तरह से जब आप किसी के साथ शेयर करेंगे ये वीडियो, उसको भी पता लगेगा, तो आप एक तरह से उसकी हेल्प ही कर रहे हैं। तो इस तरह से इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसका एक भी वीडियो मिस करने वाला बिल्कुल नहीं है। Have a nice day, take care of yourself.